इनर वील कलब के सबी सोधस्यों ने आज न्यूद होलादार पब्लिक फूल खलेट में इकठे होकर बच्चों के साथ मिलकर जम्रु कुश्मीर के पुलवामा में हुए अतंकी हमले में शेही स्यानिकों को श्रधांजली दी और उनकी आत्मा की शांती के लिए दो मिनट का मो सरव प्रथम इनर वील कलब पालंपूर की तरफ से पुलवामा में सी आर पी एफ के शहीद हुए जवानों को श्रधांजली आज हम न्यू धोलाधार पब्लिक स्कूल में यहां पे एकत्रित हुए हैं और यहां पे हमने शहीदों को श्रधांजली अर्पित की हैं कलब के बहुत सारे सदस्य, स्कूल के टीचर्ज और स्टूडेंट्स हम सबने मिलके शहीदों को श्रधांजली अर्पित की हैं और हमारी समवेदना उन सब परिवारों के साथ हैं जो शहीदों से संबंदित थे हम इस हत्याकार्ण की बहुत बहुत निंदा भी करते हैं इसके साथ आज हम न्यू दोलाधार पब्लिक स्कूल में बच्चों को क्राफ्ट की टेक्निक्स सिखा रहे हैं यहां पर बच्चों को फैब्रिक पेंटिंग सिखाए जा रही है और साथ ही साथ बेस्ट आउट अफ वेस्ट के ऊपर बच्चों को ट्रेन किया जा रहा है कि किस तरह से घर में पड़े सामान से ही वे अच्छी अच्छी चीजें बना सकते हैं सजावट की वस्तों बना सकते हैं फैब्रिक पेंटिंग में उनको पेंटिंग की टेक्निक्स जो हमें सिखाए जा रही हैं सबजियों के सहायता से कैसे पेंटिंग की जाती है कैसे फ्री हैंड इस समय मौजूद है और इस तरह से हमारा यह आज का प्रोजेक्ट जो है यह चल रहा है धन्यवाद जो भी घर में आपके पास वेस्ट चीज़े होती है जैसे विस्टिंग इन्विटेशन काज शादी के कोई चार्ट पेपर्स कोई लेसे कोई ड्रॉइंग चार्ट उनमें से आप ऐसी चीज़े कर सकते हूं तो भी तुडे क्रियेटेड इस काइंड्स अफ एंवलप्स यह शगन एंवलप्स पैंस चान और दौलादार पब्लिक स्कूल के बच्चों ने बहुत क्रियेटिवली प यह शगन के लिए दिवारी पर या किसी भी ऑकेजन पर इगनेश चुतफी पर यह उसकता है और यह जोईल्री स्टांग्स हैं लड़कियों लड़के बनों यूज कर सकते हैं और यह शगन के लफापाज है इस यू कन यूज यह हाइर बैक क्यारी बैस है जो बैस्ट आउ निमाचल एक्सप्रेस के लिए पालंपूर से कविता मिल्हास की रिपोर्ट